हमने बताया अंतःस्रावी ग्रंथियां हार्मोन्स रिलीज करती हैं और बहिःस्रावी ग्रंथियां एंजाइम्स रिलीज करती हैं। अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं हाइपोथैलेमस, पीयूष और पिनियल का, ये तीनों मस्तिष्क में होती हैं। हाइपोथैलेमस मस्तिष्क का एक भाग भी है, इसे हम लोग नर्वस सिस्टम में पढ़े भी थे। हाइपोथैलेमस, पीयूष और पिनियल का है। हाइपोथैलेमस मस्तिष्क का भाग है, लेकिन वहां से हार्मोन्स रिलीज कर होता है, इसलिए इसे हम ग्रंथि बोलेंगे। अभी हमने बताया कि जो भी अंग अगर हार्मोन्स अथवा एंजाइम रिलीज करता है तो उसे ग्रंथि बोलेंगे, सीधी सी बात है। तो हाइपोथैलेमस, पीयूष और पिनियल का तीनों मस्तिष्क में होता है। थायराइड और पैराथायराइड गले में होता है। थाइमस सीने में होता है। अधिवृक्क एड्रिनल ग्रंथि, वृक्क किडनी के ऊपर होती है। वृक्क का मतलब होता है किडनी, एड्रिनल का मतलब एड्रिनल रीनल, जहां भी कोई शब्द आए रीनल, इंग्लिश में रीनल तो साइंस में रीनल का मतलब किडनी होता है वृक्क। तो एड्रिनल में रीनल शब्द आया है, रीनल यहां से आया है, तो रीनल का मतलब होता है किडनी वृक्क, और वृक्क का सीधा सा मतलब होता है किडनी, तो ये किडनी के ऊपर होती है। अग्नाशय पेंक्रियाज उदर गुहा में होती है अग्नाशय। लैंगिक जनन ग्रंथि गोनाड्स आंतों के नीचे होती है, आपको जान पता होगा। ये अंतःस्रावी ग्रंथि है, ये सभी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। अगर पूछा जाए कि सबसे बड़ी अंतःस्रावी तो ये थायराइड होगी, और सबसे छोटी अंतःस्रावी तो पीनियल होगी। हम अंतःस्रावी की बात कर रहे हैं अभी, याद कैसे करेंगे? पीनियल में बार बार छोटी की मात्रा आ रही है, पी प में छोटी की, न में छोटी की, यानी कि पीनियल में बार बार छोटी की मात्रा आ रही है, तो सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि होगी पीनियल। और थायराइड में बार बार यहाँ भी यहाँ भी आ की मात्रा आती है, और आ को दीर्घ स्वर बोलते हैं ना, आ बड़ी बड़ा उसको दीर्घ स्वर बोलते हैं, तो यहाँ पर बार बार दीर्घ आ रहा है, तो इसलिए इसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होगी। तो सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होगी थायराइड, सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि होगी पीनियल। बहिःस्रावी ग्रंथि हमने बताया जहां से जूस बनता है, अर्थात एंजाइम जहां से बनता है उसे बहिःस्रावी ग्रंथि बोलते हैं। लारी ग्रंथि, सलाइवरी ग्लैंड, सलाइवा का मतलब होता है, सलाइवा का मतलब होता है लार, तो जहां से लार बनता है ये कहाँ होगी? माउथ, मुंह में होगी। यकृत ग्रंथि, यकृत लीवर glands, लीवर भी जूस बनाती है, जैसे बिलीरुबिन पिगमेंट, बिलीवर्डिन पिगमेंट और बहुत सारे जूस बनाती हैं, आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। अमाशय ग्रंथि, अमाशय मतलब होता है पेट, इनसे बोलते हैं गैस्ट्रिक glands. गैस कहाँ बनता है? पेट में बनता है ना, किसी को गैस की प्रॉब्लम होती है तो गैस पेट में बनता है, तो गैस्ट्रिक ग्लैंड अमाशय ग्रंथि को बोलेंगे। अग्नाशय ग्रंथि, पेंक्रियाज glands, अग्नाशय ग्रंथि यहाँ भी आया है, ये अग्नाशय ग्रंथि और अग्नाशय ग्रंथि यहाँ भी आया है, तो दोनों जगह कैसे आ गया? क्योंकि कुछ ऐसी ग्रंथियां हैं जो हार्मोन्स भी बनाती हैं, एंजाइम भी बनाती हैं, उन्हें मिश्र ग्रंथि कहते हैं। तो अग्नाशय ग्रंथि हार्मोन्स भी बनाती हैं, इसलिए अंतःस्रावी में भी आएंगी। ये एंजाइम्स भी बनाती है, इसलिए बहिस्रावी में भी आएगी। आंसू ग्रंथि, लैक्राइमल glands, लैक्राइम का मतलब आंसू होता है, तो लैक्राइमल glands आंसू का निर्माण करेगी, आंख में होगी। स्तन ग्रंथि, मैमरी glands, ये दूध का निर्माण करेगी, तो स्तन ग्रंथि सीने पर होगी लड़कियों के। पसीना ग्रंथि, स्वीटिंग glands, पसीना ग्रंथि ये त्वचा में होती है, स्वीट मतलब पसीना, तो स्वीटिंग glands त्वचा में होती है, पसीना का निर्माण करती है। तो ये सब क्या है? ये बहिस्रावी ग्रंथियां हैं, सभी सब एक सब जो है जूस का निर्माण कर रही है, जिसे एंजाइम बोलते हैं, एंजाइम का निर्माण कर रही हैं, इन्हें बहिस्रावी ग्रंथि बोलते हैं। सबसे बड़ी बहिस्रावी, यहाँ हम लोग पढ़े थे सबसे बड़ी अंतःस्रावी थायराइड और सबसे छोटी अंतःस्रावी पीनियल। यहाँ हम पढ़ रहे हैं सबसे बड़ी अंत बहिस्रावी यकृत ग्रंथि। यकृत सबसे भारी अंग होता है ना शरीर का, इसलिए यकृत ग्रंथि सबसे बड़ी बहिस्रावी ग्रंथि है। सबसे छोटी बहिस्रावी ग्रंथि होगी आंसू ग्रंथि। आंसू जब आप रोते हैं छोटे छोटे टुकड़ों में गिरता है ना आंसू, छोटे छोटे बूंदों के रूप में गिरता है आंसू, तो इसलिए सबसे छोटी बहिस्रावी ग्रंथि होगी आंसू। और आंसू शरीर से बाहर गिरता है, आंसू जो है शरीर से बाहर गिरता है, तो ये बहिस्रावी ग्रंथि होगी। तो सबसे छोटी बहिस्रावी, यहाँ से आप याद कर सकते हैं, सबसे छोटी बहिस्रावी आंसू हो गई। और यकृत जो है सबसे बड़ी बहिस्रावी ग्रंथि हो जाएगी। अब अंतःस्रावी या बहिस्रावी का कंसेप्ट ना आए बीच में तो क्या बताएंगे? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होगी यकृत ग्रंथि, लीवर, यही वाली सबसे बड़ी जो बहिस्रावी है वो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि भी है। और मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि पीनियल ग्रंथि, यही वाली छोटी वाली। सबसे छोटी अंतःस्रावी जो है वो पूरे मानव शरीर की सबसे छोटी अंतःस्रावी भी है। पीयूष को भी कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा, लेकिन पीयूष दूसरी सबसे छोटी होती है, ये सबसे छोटी पीनियल ही होती है।